धरती अंबर कह रहे, धरती अंबर कह रहे, मंच पर विराजमान हम सबके श्रद्धे, हमारे गौरव, मध्य प्रदेश के संरक्षक महामहिम राज्यपाल श्रीमान मंगू भाई पटेल जी, एक बार ताली बजा के उनका अभिनंदन कीजिए। केंद्रीय मंत्री हमारे वरिष्ठ नेता आदरणीय फग्गन सिंह कुलस्ते जी, यशस्वी सांसद प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के डॉक्टर वी डी शर्मा जी, मेरी बहन हमारी मंत्री मीना सिंह जी, प्रेम सिंह पटेल जी, तुलसी सिलावट जी, उषा ठाकुर जी। अब चूंकि मंच भरा पूरा है,
ये सत्रह साल से प्रोविजन स्टोर चला रहे थे और हर दिन आठ से नौ हजार का बिजनेस करते थे। अचानक से ये दोगुना हो गया। जानना चाहते हो कैसे? तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करें।
हमारे सारे वरिष्ठ नेता छतर सिंह दरबार, गजेंद्र सिंह जी, सुमेर सिंह जी, महेंद्र सिंह जी, डामोर जी, सब हैं आज यहां, लेकिन समय थोड़ा कम है, इसलिए कोई बुरा तो नहीं मानेगा भाई। तो मंच पर विराजमान सभी साथी नेता पदाधिकारीगण और इस मैदान में यहां उपस्थित दूर दूर से पधारे हुए मेरे आदिवासी बहनों, भाइयों, भांजे और भांजियों, मामा की आप सबको राम राम, मामा का आप सबको प्रणाम। आज tantya mama का बलिदान दिवस है। बारह मर्दों में मरद झंझार टंट्या, कांधे टांगे डाब तीखो धारदार टंट्या, भाई बहन की लाज रखवार टंट्या, सुने बैना की पुकार इस पार और उस पार, पल का मूंदा दौड़े आबे बार बार टंट्या, थाना चौकी फूंक डारे, जुल्मी सीपड़ा का मारे, कहीं जूता कहीं हंटर की मार टंट्या, सूद खोरों का डरावे, खाता खूतड़ा जलावे, नंगा भूखा को दे रोटी का आधार टंट्या। ये अपने tantya mama, आज मैं उनके चरणों में केवल अपनी ओर से नहीं, मध्य प्रदेश की साढ़े सात करोड़ जनता की ओर से दोनों हाथ जोड़ के और शीश झुका के प्रणाम करता हूं। अद्भुत क्रांतिकारी जिन्होंने भारत माता के पैरों से परतंत्रता की बेड़ियां काटने के लिए अपना पूरा जीवन कुर्बान कर दिया। और कई बार मन में तकलीफ होती है आजाद हुए 75 साल हो रहे हैं। पुरानी सरकारों ने कभी tantya mama की, कभी भीमा नायक की, कभी रघुनाथ शाह शंकर शाह की, कभी रानी कमलापति की, हमारे वीर बिरसा भगवान की कभी बड़े शहरों में प्रतिमा नहीं लगाई। लगाई तो एक खानदान की लगती रही, लेकिन आज मुझे संतोष है ये कहते हुए इंदौर की धरती पर आज tantya mama की भव्य प्रतिमा का लोकार्पण हमारे गवर्नर साहब ने किया है। और चौराहा भी tantya mama चौराहा होगा। उनके बलिदान को हम भूल नहीं सकते, कभी भुला नहीं सकते, लेकिन केवल मूर्ति लगाने से काम नहीं चलेगा। मेरे प्रिय बहन और भाइयों, आज का यह कार्यक्रम केवल कार्यक्रम नहीं है, यह सामाजिक क्रांति का शंखनाद है, यह आर्थिक क्रांति का शंखनाद है। सुनो मेरे बहनों और भाइयों, आज का दिन ऐतिहासिक दिन है। यह कार्यक्रम गरीब जनता की जिंदगी में बदलाव का कार्यक्रम है। और इसलिए आज मैं कह रहा हूं, मेरे भाषण को केवल भाषण मत मानना। मैं केवल बोलने के लिए नहीं कह रहा, एक तड़फ है, एक ललक है, एक जुनून है। tantya mama के रास्ते पर चलकर अटल जी ने, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आदिवासी भाई बहनों के कल्याण का जो संकल्प लिया है, उस संकल्प को मध्य प्रदेश की धरती पर पूरा करने का। उसलिए मैं भाषण नहीं दे रहा। ये पेशा पेशा बार बार बात हो रही है। मैं आजकल लगातार हर जगह जा रहा हूं, पेशा क्या है ये पढ़ा रहा हूं। और आप जितने आज बैठे हैं, पेशा समझ गए जो जो वो हाथ ऊपर उठाओ। जो पेशा कानून को समझे पढ़ाए हाथ ऊपर उठाओ। एक बार फिर कह रहा हूं, जिनने पेशा कानून को समझ लिया है वो हाथ ऊपर उठाओ। अभी कई रह गए हैं, तो बताओ आज पेशा पढ़ाऊं मैं आपको? अरे बोल के बताओ, गूंगे नहीं बनना है। पीछे तक बोलो, पढ़ाऊं कि नहीं? उधर वाले बोलो, पढ़ाऊं कि नहीं? तो ये सुनो, मैं हूं मास्टर ट्रेनर, आज ट्रेंड करने आया हूं। और ट्रेंड इसलिए कर रहा हूं कि मेरे बहन और भाइयों पता ही नहीं चलेगा तो पैसा का उपयोग कैसे करोगे रे। तो मैं आज तुम्हें ट्रेंड करूंगा और तुम मेरे बेटा बेटियों नीचे जाके बाकी को ट्रेंड करना।
ताकि सब समझ ले, जान ले ये पैसा क्या है और इसको मध्य प्रदेश की धरती पर लागू करें। अरे ये कर्मकांड नहीं है, आपकी जिंदगी बदलने का महाअभियान है मध्य प्रदेश सरकार का महाअभियान। और आज मैं कह रहा हूं अपने गवर्नर साहब के सामने, अपने नेतृत्व के सामने, ये पैसा लागू करना कर्मकांड नहीं है। मध्य प्रदेश की धरती पर हम इसे लागू करके ही चैन की सांस लेंगे।
ये सत्रह साल से प्रोविजन स्टोर चला रहे थे और हर दिन आठ से नौ हजार का बिजनेस करते थे। अचानक से ये दोगुना हो गया। जानना चाहते हो कैसे? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।